हेलो फ्रिंड श्री शिवाई नमस्तु भ्यम दोस्तों 28 सितंबर गुरुवार की दिन अनंत चतुरदर्शी है आप सभी को मेरी तरब से अनंत चतुरदर्शी की बहुत बहुत चुप कामना है दोस्तों यदि आपको किसी भी तरह की परशानी है बहुत जादा प्रोब्लम हो पारी है आप करके ठक गए है तो इस वाले उपाय से आपकी सारी मनुकामना पूर्ण हो जाएगी मनुकामना चाहे शादी से रिलेटेड हो एक्जाम से रिलेटेड हो आपको भगवान से कुछ भी चाहिए हो जैसे कि घर में व्यापार धंदे से रिलेटेड लक्ष्मी मात जो कुछ भी प्रोग्लम होगी आपकी जरूर सॉल्व होगी एक बार ये उपाई जरूर करके सुनिए ध्यान से सुनिए इस उपाई को सब से पहले आपको लेना है एक लोटा जल भर लेना है आपको लेना है दो चावल के दाने चावल के दाने बिल्कुश साबुत होने चाहिए खड़े होने चाहिए कटे फटे तूटे नहीं होना चाहिए ठीक है हमने ले लिए दो चावल के दाने साबुत उसके बाद आपको कैसर को जाने केसर क्ष sare साल हमार्कै केसर मार्केत में आसानी से दोश नहीं है दोश होना जाएज ऐऽ दिके हैं कि केसर को आपको पानी में भिगो देना है दो चार बुंद फोड़े से पानलें तो इस evapor पानी में टालेंगे तो आपको आप से मल लेना है थोड़ाजर हो जाएगा निकले हुए पानी आपको जादा नहीं लेना है वो थोड़ी सी केसर मिला के उसको घिस लेना है मिला लेना है उसका कलर थोड़ा सा चेंज होने लग जाएगा जैसे ही वो अच्छे से मिक्स हो जाए अब आपको उसमें वो जो दो चावल के दाने है वो डाल देने है उस पानी में अब चल जो आप पानी वे गये है उस कतो को भगवान शिव जी पर समरपित करना इसा कम भगवान शिव Woah झुटे नमें लेकले एसा बोलना है जब आप भगवान शिव जी को केसर और चावल वाला पानी जल चड़ाएंगे ना जब आपको उल्टा मंत्र बोलना है शिवाय नमह ओम ये वाला मंत्र अनंत चतुरदशी के दिन उल्टा बोलने वाले का और ये जल चड़ाने वाले की सारी मनुकामनाय पूर होंगी आप एक बार यह उपाई जरूर करके देखिए थेंक्यू फ्रेंड श्री शिवाई नमस्तुब्यम